नमस्कार दोस्तों नव भारती परिवार में आप सब का स्वागत है आज मैं आपको प्रधान मंत्री की नियुक्ति कैसे होती है उनका कारेकाल क्या है प्रधान मंत्री के उत्तरदाइत्व क्या है और प्रधान मंत्री की भूमी का क्या है इसके बारे में अध्यन करेंगे आप सब जानते हैं बच्चों की प्रधान मंत्री संग्ये कारे पालिका का प्रधान होता है किसका प्रधान होता है संग्य कार्य पालिका संग्य कार्य पालिका का प्रधान होता है प्रधान मंत्री नहीं संग्य कार्य पालिका का प्रधान मंत्री होता है राश्ट पत्री और हमारे देश में जो व्यवस्ता है बच्चो वो आप जानते ही हो संगीर व्यवस्ता, संसदात्मक व्यवस्ता विद्यमान है और ये संसदात्मक व्यवस्ता हमने ब्रिटेन से लिए ब्रिटेन में भी क्या है एक नाममात्र का अध्यक्ष होता है और एक वास्त्विक अध्यक्ष होता है वैसे ही हमारे भारत में भी दो प्रकार की सब्ता है एक नाम मात्र की और एक है आपकी वास्तमुत क्या बताया मैंने हैं? मैंने बताया संगे कारे पालिका का प्रधान जो होता है वो राष्टपती होता है राष्टपती के नाम से समस्त कारियों का संचालन होता है संसदात्मक साशन लिवस्ता जो हम में बृतेन से ग्रेंड करी है और बृतेन के वैस्ट मिनिस्टर मौडल पर आधारित है कौन से मौडल पर आधारित है वैस्ट मिनिस्टर मौडल पर आधारित है इस मॉडल के आधार पर बिटेंग में भी दो प्रकार की सक्ता है एक नामात्र की और एक वास्त्रिक नामात्र की सक्ता वहाँ सम्राट के पास है और वास्त्रिक सक्ता वहाँ पर प्रधानमंत्री के पास है वैसे ही हमारे भारत में भी दो प्रकार की सक्ता है बच्चो एक न और अगर हम भारत की बात करें तो भारत का जो आपका संबिधान है वो ये कहता है कि भारत का जो संबिधानिक प्रदान होगा वो राष्ट्पती होगा अनुचेद तरेपन के अनुसार उसको सहायता देने के लिए कोन होंगे अधिकारी होंगे कोन होंगे अधिकारी होंगे ये कौन सा संभिदान कहता है अनुचेद तरेपन कहता है कि संये कारेपालिका का जो प्रधान होगा वो राष्टपती होगा और राष्ट बती अन्य अधिकारियों का सहयोग लेकर के कालिय करेगा साशन का संचालन करेगा अब बात आती हम प्रधान मंत्री की प्रधान मंत्री की बच्चोगरम बात करें किसकी बात करें प्रधान मंत्री की प्रधान मंत्री जो देश का वास्त्विक साशक होता है क्या होता है प्रधान मंत्री जो कौन होता है वास्त्विक साशक होता है साशन का साशक होता है साशन का साशक होता है दल का नेता होता है दल का नेता होता है कौन है प्रधान मंत्री दल का नेता होता है मंत्री परिशद का प्रधान होता है मंत्री परिशद का प्रधान होता है कौन है प्रधान मंत्री लोग सबग क्या होता है नेता होता है कौन है प्रधान मंत्री और हमारा बाट ये संदिधान का अनुचेद चोहतर, अनुचेद चोहतर कहता है कि राश्ट पती को सला देने के लिए, प्रधान मंत्री वै मंत्री परिशद होगी, अनुचेद चोहतर कहता है कि राश्ट पती प्रधान मंत्री को नियुक्त करता है, नियुक्त करता है और किसको नियुक्त करेगा बहुमत दल के नेता को लोगसभा के चुनाओं में जिस दल को बहुमत मिलता है उस दल के नेता को प्रधान मंत्री के पद पर नियुक्त करता है और राश्ट पती तीन तरह के मंत्रियों को चुनने का कारिय भी करता है तो हमारा जो प्रधान मंत्री है वो राश्ट पती हो है वो प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत को चुनने का कारिय करता है अनुचेद पिछत्तर के अनुसार और लोग सबा में जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उस दल के नेता को प्रधान मंत्री के पदपर क्या कर देता है नियुक्त कर देता है अब बात आती है जो मंत्री परिशद है मंत्री परिशद जिसका नेता प्रधान मंत्री होता है उनकी नियुक्ती भी कौन करता है अनुचेद पिछत्तर के अनुसार राष्ट पती करता है कौन करता है बच्चो राष्ट पती करता है अब आता है कि जो मंत्री परिशद है कौन है मंत्री परिशद है इसमें बच्चो तीन तरह के मंत्री होते हैं मंत्री परिशवले तीन तरह के मंत्री होते हैं पहला है बच्चो कैबिनेट मंत्री कौनसे मंत्री? कैबिनेट मंत्री दूसरे होते हैं बच्चो राज्ये मंत्री और तीसरा होता है बच्चो उकमंत्री तीन तरह के मंत्री होते हैं कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उप मंत्री तीन तरह के मंत्री मिल करके और प्रधान मंत्री मिल करके मंत्री परिशद का निर्मान करते हैं तो मंत्री परिशत का निर्मान किस से मिलकर के बनता है कैबिनेट मंत्री प्रधान मंत्री राज्य मंत्री और उप मंत्री से मिलकर के मंत्री परिशत का निर्मान होता है और इन मंत्री परिशत के सदश्चों को भी नियुक्त करने का कारिय राष्ट पती के द्वारा किया जा और लोग सभा में जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उस दल में से ही मंत्री परिशत के सदश्चों को नियुक्त किया जाता है और मंत्री परिशत को नियुक्त करने में प्रधान मंत्री की क्या लेता है सला लेगा ये बात को होई बच्चो किसकी राश्टपती की कि समवेधानिक रूप से प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत को चुनने का कारिय राश्टपती करता है लेकिन बच्चो कई बार गटबंदन सरकार बुनती है कौन सी सरकार बगती है गटबंदन या साजा सरकार भी बनती है तो क्या होता है गटबंदन बच्चो जब लोक सभा में किसी भी डल को बहुमत ना मिले किसी भी दल को बहुमत ना मिले उस इस्ति में राश्टपती द्वारा एक साजा सरकार बनाने के लिए जिसको साजा सरकार बनाने के लिए मंतृत करता है और उस समय राश्टपती अपने विवेग का प्योग करता है तो ध्यान रखना जब गटबंदन और साजर सरकार होती है उस समय प्रधान मंत्री की इस्तती दुर्बल होती है बच्चो प्रधान मंत्री की इस्तती कैसी रहती है दुर्बल होती है जैसे पीवी नरसिम्मा राव और आपके देव गोडा सहाब जो प्रतिनी जित्वी रहा प्रदान मंत्री के रूप में उनका प्रतीनिद्वत्र या प्रभुत्र कम रहा जब कि आपको प्रता है बहुमत वाली सरकार आई आपके अभी नरेंद्र मोदी की जो सरकार है वो पूर बहुमत की सरकार है तो पूर बहुमत में प्रदान मंत्री का प्रभुत्म जादा होता है प्रदान मंत्री जदा पावरफुल होता है क्योंकि उसको मंत्री परिशत के जो अन्य दल के नेता है उनकी सुननी नहीं पड़ती है बच्चो तो प्रदान मंत्री का व्यक् विद्व उबर कर सामने आता है जब भूमत की सरकार होती है तो समझ में आ गया होगा क्या तो देखिए संधिये कारेपालिका का जो प्रधान होता है वो राश्टपती होता है लेकिन हमारे देश में संसदात्मा साशन व्यवस्ता है और संसदात्मा साशन व्यवस्ता की विशेस्ता होती है कि उसमें दो प्रकार की साशन सत्ता होती है एक नाम मात्र की होती है और एक वास्त्विक होती है नाम मात्र की जो सत्ता है हमारे भारत में राश्टपती के पास है और वास्त्विक उन्शक्तियों का प्रियोग जो करत अवास्त्री को कहा जाता है और बारत के प्रतम प्रधानमंच्री पंडित जमाच्छा लाल नहीरु बारत के प्रतम प्रदान मंत्री के रूप में रहे और वर्तवान में आपके जो प्रदान मंत्री है जिनका प्रभाव शाली यक्तित्व है वो है आपके नरिंद मोधी सहाब ठीक है उसके बाद आता है कि ये जो प्रदान मंत्री है उसको चुमिता कौन है तो प्रदान मंत्र राश्ट्रपती को सला देने के लिए प्रदान मंत्री और मंत्री परिशद होगी ये कहता है आपका अनुचे 24 और अनुचे 24 कहता है ति राश्ट्रपती प्रदान मंत्री की नियुक्ती करता है और जिस दल को क्या मिले बहुमत मिले उस दल के नियता को प्रदान मंत्री के पद पर नियुक्त करने का कार्या करता है फिर आता है मंत्री परिषक तो मंत्री परिषक के सदश्यों को भी राश्यपती के द्वारा चुना जाता है और जब वर्टबंदन की सरकार या साजा सरकार होती है उस इस्तती में लोग सबा में किसी भी दल को अगर बहुमत नहीं मिलता है तो प्रधान मंतरी का व्यक्थित्वरी या प्रधान मंतरी की प्रभुसक्ता कम होती है बच्चो साजा सरकार में जैसे भी आपने पीवी नसिं माराओ का काल, देव गोडारबा साथ उत्का काल, अटल बियारी बाजफीस साथ का काल देखाऊगा उसमें उनके व्यक्तित्व या उनका प्रभुत्व कम था प्रधान मंत्री अपने बहुमत में जितना पावर कुल होता है वो साजा सरकार में उनका प्रभुत्वर कम होता है अब बात आती है मंत्री परिशर तो मंत्री परिशत की नियुक्ती राष्ट पती प्रधान मंत्री की सला से करता है बाकी बच्चो इन मंत्रियों का बटवारा, कालियों का आवंटन, विभागों का आवंटन सारा बच्चो प्रधान मंत्री ही करता है राश्ट पती जी केवल उस पर क्या करते हैं हस्ताक्षत लेकिन हमारा संविधान ये कहता है कि मंत्री परिशत का चुनाव राश्ट पती करता है और प्रधान मंत्री जी उसको क्या देते हैं सला देते हैं अब बाह आते हैं मंत्री परिशत में बच्चों तीन तरह के मंत्री होते हैं कैबिनेट मंत्री राज्ये मंत्री और उपमंत्री कैबिनेट मंत्री जो महतुकुर्ण विभाग है वो बच्चों कैबिनेट मंत्रियों को दिये जाते हैं और स्वतंत्र प्रभार जो है और सुना होगा मंत्री मंडल मंत्री मंडल के बच्चों कैबिनेट मंत्री और प्रदान मंत्री मिलकर के मंत्री मंडल का निर्मान करते हैं देश के जितने भी महत्यों निर्ने लिए जाते हैं उसमें मंत्री मंडल की बैठक होती है बच्चों मंत्री परिशत की बैठक कम से कम होती है केवल उस निर्ने से संबनित विभाग के मंत्री को उस बैठक में बुलाया जाता है बाकी मेंबर्स को मंत्री मंडल की बैठक में नहीं बुलाया जाता है, तो मंत्री परिशत व्यापक है, मंत्री मंडल उसी का एक छोटा रूप है, क्योंकि मंत्री मंडल में केवल कैबिनेट मंत्री और प्रधान मंत्री को ही शामिल किया जाता है बच्चों, तो मंत्री मंडल कैबिनेट मंत्री और प्रधान मंत्री से मिल करवनी होती है अब बार आती है राज्य मंत्री राज्य मंत्री बच्चों वो मंत्री होते हैं जिनमें कुछ को स्वतंत्र प्रभार सोपा जाता है जो कम महत्वकुम विभाग होते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको जो कैबिनेट मंत्रियों की साहिता भी करते हैं जब कि उपमंत्री जो होते हैं वो सारे के सारे कैबिनेट मंत्री और राज्य मंत्रियों की साहिता के लिए उपमंत्री का पद दिया जाता है तो इस प्रकार आपने देखा कि मंत्री परिशद में तीन गरे के मंत्री होते हैं बच्चो पहला कैबिनेट मंत्री दूसरा राज्य मंत्री और तीसरा होता है उप मंत्री अब बात आती है कि प्रधान मंत्री और मंत्री परिशद का सदश्य बनने के लिए आप में क्या होनी चाहिए योग्यता होनी चाहिए देखो बच्चों पहला तो आप सब जानते हो भारत का नावरिक होना चाहिए पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए अगर लोग सभा से चुना जा रहा है तो उसकी आयू 25 वर्ष होनी चाहिए और अगर राज्ये सभा से प्रदान मिंत् ऐसे भी हुए हैं जो कहां से चुने गए हैं राज्ये सभा से चुने गए हैं मई देखो मई देखो ये आपके मनमोहन सिंग इंद्रकुमार गुज्राल देवोडा और इंद्रा गांदी मनमोहन सिंग राज्ये सभा से चुने गए थे इसके अलावा इंद्रकुमार गुज गुज्रार सिर्दान भी दिया था इंद्रकुमार, गुज्रार इसके अलावा देव गोडा और है आपकी इंद्रा गांधी जिनका बहुत बड़ा प्रभावशाली काल रहा और जिनके काल में भारत में इमर्जनसीलागुली और पाकिस्तान से बंगलादेश को अलग रहाली में भी इंद्रा गांदी का महत्वपूर योगदान रहा बच्चो तो प्रदान मंत्री और मंत्री परिशत का मेंबर चुने जाने के लिए भारत का नाम रिक होना चाहिए लोग सभा का सदश्य बनने की योग्यता होनी चाहिए और राज्ये सभा का सदश्य बनने के लिए ज अगर लोगसभा में उनके प्रतिव प्रस्ताव लागू हो जाता है तो प्रदान मंत्री और मंत्री परिशत दोनों को त्याग पत्र देना पड़ता है बच्चों और लोगसभा को समय से भंग करने का पावर राश्ट पती के पास है तो अनुचे पिच्चासी के अनुसार लोगसभा को समय से पहले भी भंग किया जा सकता है तो प्रदान मंत्री और मंत्री परिशत सामुई ग्रूप से व्यवस्ता पिका के प्रतिव तरदाई रहती है लोगसभा के प्रतिव तरदाई रहती है तो लोगसभा में जब तक उस की मंत्री परिशत बनी रहती है लेकिन अगर उनके विरुद्ध एविश्वास प्रस्ताव लागू हो जाए तो एविश्वास प्रस्ताव लागू होने के इस्तती में प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत दोनों को क्या करना पड़ता है क्या पत्र देना पड़ता है तो आपने देखा प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत की न्यूपती कौन करता है राश्ट्रपती करता है प्रधान मंत्री सरकार का नेता होता है वास्त्विक और दल का क्या होता है नेता होता है और भारत के प्रथम प्रदान मंत्री को ने बच्चों बारत के प्रथम प्रदान मंत्री पंडिक जमार्डार नेरुते और प्रदान मंत्री की निटी करने का जो कारी है बच्चों वो कौन करता है राष्ट पती करता है और राष्ट पती क तो सला देने के लिए मंत्री परिशद होगी यह हमारा भारतिय संपिदान का अनुचेद चौत्तर कहता है इसके अलावा अनुचेद के अच्चतर कहता है कि राश्टपती प्रदान मंत्री को नियुक्त करेगा जिस दल का भगमत होगा लोकसमा में उस दल के नेता को प्रदान मंत्री बना देगा और मंत्री परिशद का जो गठन करेगा मंत्री परिशद की जो नियुक्ती करेगा जो भी राश्टपती करेगा तो आपने देखा कि संग्ये कारे पारिका में राश्टपती की कितनी भूमिका है लेकिन सम्विधान राश्टपती को माननेता देता है लेकिन उनकी वास्त्वेक्षता का उप्योग कौन करता है प्रधान मंत्री करता है कौन करता है प्रधान मंत्री करता है अब बात आती है बच्चों तीन तरह के मंत्री आते देख लिए इसके अलावा मंत्री परिशत को सला देने के लिए प्रधान मंत्री और मंत्री परिशत को सला देने के लिए संसदिय सच्युपत के भी नूति की जाती है इसके अलावा ब प्रति दिन बढ़ता जा रहा था तो इस आकार को सिमित करने के लिए हमारे भार्टिय संविधान में बच्चो क्या हुआ संचोधन हुआ उस संचोधन का नाम है बच्चो कौन सा संविधान संचोधन हुआ इक्रान में वा संविधान संचोधन 2003 में हुआ बच्चो कब हुआ 2003 में हुआ इस संविधान संचोधन के आदार पर कहा गया कि मंत्री परिशत मंत्री परिशत के सदश्यों की संख्या मंत्री परिशत के सदश्यों की संख्या लोक सभा के कुल सदश्यों के पंद्रा परिशत से अधिक नहीं हुआ अधिक नहीं होगी ये कहना था 91 संविधान संचोधन में कि जो की 2003 में आया मंत्री परिशत के सदश्यों की संख्या लोग सभा के कुल सदश्चों के पंद्रा प्रतिशत से अधिक नहीं होगी ये हमारा बारतिय सभुविदान कहता है कारेकाल के बारे में पड़ लिया हुने उसके बाद आता है बच्चो सपत मंत्री परिशक और उसके सदश्चों को सपत दिलाई जाती है एक सपत तो लेते हैं वो गोपनियता की और दूसरी सपत लेते हैं अपने पद की प्रदान मंत्री और मंत्री परिशक को राश्च पती के द्वारा सपत दिलाई जाती है किसके द्वारा राश्च पती जी के द्वारा क्या दिलाई जाती है सपत दिलाई जाती है कोई जरूरी नहीं है कि राश्ट पती क्या दरे सफत दिलाए राश्ट पती द्वारा नियुक्त कोई व्यक्ती भी प्रदान मंत्री और मंत्री परिशत्य के सज़श्चों को सफत दिला सकता है तो आज हमने प्रदान मंत्री की नियुक्ति कारेकार मंत्री परिशत का आकार मंत्री परिशत की नियुक्ति मंत्री परिशत मंत्री परिशत के बारे में जाना आगे के वीडियो में आम प्रधान मंत्री के कारियों भूमिका उत्तरदाइप आधी के बारे में बच्चों चर्चा करेंगे और आप सम ये कारेपालिका का जो मैन प्रदान होता है वो होता है अपका प्रधान मंतरी और भारत में बारतिर ही सबसे महत्वकूर्ड माना जाता है ना केवर भारत में जब की विदेशों में वी प्रधान मंत्री के पद को जादा वर्यता प्राप्त की गई है वास्त्रिक रूप से लेकिन संविधान मान्यता देता है राश्त्रपती को लेकिन वास्त्रिक रूप से मुशक्तियों का प्रियोग करता है प्रधान मंत्री हाला कि साजा सरकार में उसका अस्तित्व थोड प्रधान मंत्री वही माना जाता है और उसके लिए बेश स्यार करता है मंत्री परिशन साशन की आधार शीला है आपकी मंत्री परिशक जिसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे बच्चों तो कक्षाट वल्थ की विद्यार्थी जिसके लिए ये युनिट पढ़ देखेंगे जा रही है तो आप मेरे विडियो को पूरा वाच करे कमेंट करे शेयर करे ताकि आगे से आगे मैं आपके लिए वीडियो बनाती रहूं और नाईन क्लासेश की सुविदा देती रहूं और राजनीती विज्ञान को आपको इस तरीके से समझा पाऊं ताकि ऐन उनलाइन क्लासिस का फाइदा आप उठा सको बच्चों धन्यवक्त।